अचके चेप्टिक का नाम है chemical reactions and equations, तो सबसे पहले बात शुरू होती है कि chemical reaction क्या है, तो chemical reaction एक वो process होती है, जिसमें दो या दो से ज़ादा reactant, ठीक है, process in which two or more than two reactants, reactants वो होते हैं, जो participate करते हैं, ठीक है, मिलकर आपको दो या दो से ज़ादा reactant मिलकर आपको कहा देते हैं, फूप सारे product, new products देते हैं, product वो होते हैं, जो नई चीज़ बनती है, तो हम क्या कहते हैं, product कहते हैं, ठीक है, अब बात हमारी शुरू होती है, पहरी activity जो आपकी बुक में दी हो, बहुत important है, से कई questions पूछ सबसे पहले, तो कहे रहा कि, Magnesium Ribbon का experiment होता है, Magnesium Ribbon के experiment में, सबसे पहला जो कोशिन पूछा जाता है, आपसे, कि वो Magnesium Ribbon को जलाने से पहले ही sent pepper से मैं क्यों करते हैं, तो हमारी मैंगणिशिण Ribbon है न, चीक है, उसको sand paper से clean किया जाता है क्योंकि magnesium ribbon के उपर पहले से ही oxygen की पतली सी layer present होती है जो इस magnesium ribbon को जलने नहीं देती है अब जब जलेगी नहीं तो oxygen से reactive नहीं करेगी तो जो पहले से oxygen की layer उसको remove करने के लिए हम लोग क्या करते हैं sand paper से clean कर देते हैं ठीक है फिर दूसरा सवाल ही आता है कि जो magnesium फिर तुम जब magnesium ribbon को जला होगे न तो तुम देखोगे उसमें वाइट डैजलिंग विक्तम सफेद सा क्या बोलते हैं दूद सा सफेद जो है न वह रौश्णी निकलती है करा सब क्यों होता है तो magnesium ribbon को जब आप air में है जब air में burn करते हो तो वह क्या करता है वह oxygen के साथ react करता है magnesium और एक white dazzling flame देता है इसकी formation की वज़े से magnesium oxide की वज़े से और बाद में magnesium oxide आपको ash की form में राग की form में नीचे मिल जाती है ठीक है चलो समझे और जब भी आप उसको answer करोगे तो आपकी reaction balance करके जरूर लिखना पड़ेगा state भी लिख जाना magnesium solid में होती और oxygen हमारा gas में होता है जो MgO मिलता है वो solid state में मिलता है ठीक है फिर अगला experiment आपको 1.2 उसमें क्या करना है हमें lead nitrate lead nitrate को potassium iodide के साथ mix करा दे तो lead nitrate जो की मेरा PV NO3 whole twice होता है जब मैं दोनों को react कराऊंगा तो मुझे मिलेगा PBI2 और PBI2 मिलेगा और मुझे क्या मिलेगा KNO3 potassium nitrate मिलेगा इसमें क्या हो रहा देखो lead nitrate मेरा aqueous था potassium iodide मेरा aqueous था लेकिन जो मुझे lead iodide मिला वो कैसा है solid है और potassium nitrate मिला वो aqueous है तो यहां पर यह जो substance है जो की solid state में होगा वो एक precipitate generated करेगा ठीक है वो क्या बनाएगा precipitate बनाएगा insoluble substance बनाता है ठीक है वो क्या बनाता है insoluble substance उसे हम precipitate कहते है ठीक है और वो किस color का होता है yellow precipitate का होता है reaction which produces yellow precipitate या कभी-कभी MCQ में पूछ लेगा कि इन मेंसे किसकी formation की बज़ेसे प्रेशितर चार चीज़ें इन मेंसे किसकी formation की बज़ेसे जो है वह आपको क्या वोलते हैं येल्लो प्रेसिपिटेट मिलता है तो PBI2 लेट आयोडाइड की वज़े से येल्लो प्रेसिपिटेट मिलता है जी एच्छा हो देखा है अब रियक्शन अब जिंक ग्रेनुल्स के टैसे तो जिंक जो आपका मैटल है उसको जब मैं हाइड्रो क्लोरिक एसिड के साथ दाता हूं तो यह क्या देता है मुझे जिंक क्लोराइड और क्या देता है रियक्शन में जिस टैस्ट्यूम आप ये रियक्शन करते हूं भी दढ़ाता है और आपको हाइड्रोजन गैसके बबल्स नजर आते हैं और साथ में आपका जो प्लास्क निवित जिसमें सब कर रहे हो करा मुझा ठीक है तो मैंने जो ऊपर की अक्टिविटीज देखी मुझे यह पता चला कि जब भी कोई chemical reaction होता तो मुझे कुछ चीज़े देखने को मिलती है जैसे change in state state change होता हुआ नजर आता है मुझे change in color color change नजर आते है evolution of a gas gas evolve होती ही नजर आती है change in temperature temperature में change नजर आता है formation of precipitate precipitate form होता है तो यह सब मेंसे कुछ भी अगर आपको दिखरा है एक या एक से ज़ादा observation आपको नजर आ रही है तो आप समझे ना कि chemical reaction चालू हो चुका या कम्पीड हो चुका अब चैमिकल एक्वेशन क्या होती है किसी भी chemical reaction का एक short hand short form ठीक है कोई chemical reaction अब बहुत बढ़ा है कि वैंप अब इतनी बड़ी चीज लिखने से बढ़िया है तो यह short form में जब हम किसी reaction को लिखते है तो वो shorter form को कहते है chemical equation क्या बोलते हुटा जो कि chemical equation में दो चीज़े होती है जो की chemical reaction में पार्टिसिपेट करता है जिसमें चेंज आते हैं और उसे एरो के left side में लिखा जाता है और जो reaction के बाद नई substance बनते हैं उसे product कहते हैं और उसको कहां लिखा जाता है एरो के right hand side लिखते हैं इसे clear अब हुमारे पास पिटा chemical equation दो तरीके की होती है पिस स्केलेटल chemical equation होती है कैसी skeletal chemical equation होती है और दूसरी जो है balanced chemical equation होती है तो skeletal chemical equation को अब लोग unbalanced chemical equation होती है तो skeletal chemical equation क्या होती है वो equation होती है जिसमें टोटल number of atoms of each element हर element के left side में इतने atom होती है उतने atom हर element के right side में नहीं होती है चीक है मालोगर left में hydrogen के दो चार है और arrow के right में मालोगर hydrogen के कितने हैं तो यह balanced नहीं है skeletal chemical equation को balance करना जरूरी है चीक है skeletal chemical equation must be balanced so as to avoid चीक है skeletal chemical equation must be balanced so as to avoid the law of conservation of mass avoid नहीं avoid तो देखो skeletal chemical equation यानि unbalanced chemical equation को balance करना बहुत जरूरी होता है ठीक है क्यों skeletal chemical equation must be balanced उसे balance करना जरूरी है क्यों so as to avoid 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 the law of conservation of mass ताकि वो law of conservation of mass को क्या करे follow law of conservation of mass को क्या करे follow अब सवाल यह आता है कि से law of conservation of mass क्या है तो यहां पे वो class 9 वाला नहीं लिखना हो इदर थोड़ा असा advanced version लिखना है law of conservation of mass का मतलब होता है total number of atoms of each element हर element के जो atoms के number है on the reactant side on the reactant side left side पे हर element की जो total atoms है वो बराबर होने चाहिए total element of every element total atoms of every element on the product side तो राइट side में जितने क्या बोलते है hydrogen के atom है left में भी उतना ही होने चाहिए hydrogen के उतना ही होने चाहिए bonds बनते हैं या फिर bonds चूटते हैं ठीक है atoms के बीच bonds या तो बनते हैं या फिर bonds चूटते हैं ताकि वो नए substance को बना सके हैं समझ भागी भाई तो देखो भाई तो हम सबसे पहले अब बात करते हैं कि chemical reactions कुतने type क्यों होते हैं तो देखो जो chemical reaction का सबसे पहला type है उसे कहते है combination reaction नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें क्या होगा combined होगे ठीक है तो combination reaction वो होता है जिसमें 2 या 2 से जादा reactant combination reaction क्या है जिसमें 2 या 2 से जादा reactant मिलकर एक सिंगल प्रोड़क्ट बनाते हैं सिंगल प्रोड़क्ट बनाते हैं जैसे कि मालव एक element A है या compound element A है दूसरा B हो मिलकर इनोंने क्या बनाया X या इन तीनोंने मिलकर क्या बनाया Y तो देख रहे हो left side left hand side पे कितने भी कोई परख नहीं पड़ता बट राइट पे कितने एक ही है ना बहुत सारे elements मिलकर यह compounds मिलकर जब एक compound बनाते हैं तो उस process को क्या बोलते हैं अपन combination reaction का बोलते हैं combination reaction ठीक है चलो अब हम बात करते हैं इनके examples की तो example पर बड़ा focus करिएगा आप लोग पेपर में क्या आता है ना पेपर में ऐसे question आता कि a solution of a substance x a solution of a substance x used for white washing correct substance है हमारा उसके solution को white wash के लिए use करते हैं तो जैसे ही तुम white wash सुनते हो तो तो तुम्हारे दिमांग में पर यह चीज आ जाती है लेकिन question क्या है solution of x की एक चीज है उसको जब पानी में डालते हैं फिर एक solution बनता है उस solution को white wash के लिए use करते हैं तो वो क्या चीज थी जिसे पानी में डालके solution बनाया है ठीक है वो है हमारी quick lime वो चीज क्या है quick lime को जब हम पानी में डालते हैं नहीं quick lime के जब हम solution बनाते हैं यह रहा वो solution ठीक है हमारी बहुत सारी heat वगरा निकल्डरी होती है तो अब इसी चीज को calcium आट्र ऑक्साइड को हम दिवार पर फोट देते हैं जी है तो यहां पर मैं लिख देता हूं आप लोग की लिख देना solution किसका होता है solution of c a o calcium oxide calcium oxide का solution is used for is used for white washing इसके लिए उसके जाता है white washing के लिए फिर अब आपने देखा इस reaction में क्या हूँ हीट निकली हीट अगला है burning of coal कोईले को तुम जब भी जलाते हो कोईला क्या करता है जलते time oxygen के साथ यह करता है और एक gas देता है जिसका नाम है CO2 carbon dioxide gas देता और आपको देता हीट तो देखो अगला है formation of water तो जब भी पानी बनता है एच्टू गैस और ओटू गैस से मिलाकर जब भी पानी बनता है उस time पे भी heat निकलती है उस time पे भी क्या होता है heat निकलती है तो यह भी हमारा क्या है heat निकल रहे है तो ऐसे सभी reactions ठीक है the reaction in which heat is released वो सभी reaction जिसमें heat release या evolve भी कहते है जिसमें heat निकलती है प्रोड़क्ट की formation के साथ साथ को उन रियक्शन को अफन exothermic reactions कहते हैं क्या बोलते है उच्छो एक्जो थर्मिक reactions ठीक है तो ऊपर की जो सभी example थे ना यह देखो पहला वाला यह दूसरा और तीसरा formation of water यह तो फिलाल combination के थे इसके थे combination के ठीक है पर इसमें heat भी निकल रही थी तो exothermic भी थे ठीक है mix example है combination के और exothermic के लेकिन अगर हम बाते रहे exclusively सिर्फ और सिर्फ और exothermic reaction थी जिसमें सिर्फ exothermic reaction हो रहा है combination नहीं हो रहा है तो वो हमारा burning of natural gas लेको जब भी आप natural gas यानी methane gas को burn करते हो तो देखो अब क्या होगा कि जब भी methane gas को oxygen की presence में हम burn करते हैं तो हमें carbon dioxide gas मिलती है CO2 gas मिलती है water की vapors मिलती है इसलिए बने gas दिखा हुआ water की vapors मिलती है और vapors हमें साग गैस के state से दिरोट करते हैं और खूब सारी heat मिलती है देखो यहाँ पे दो चीजों ने मिलकर दो चीजे बनाई न तो combination तो लेकिन क्योंकि heat निकल रही है तो इसके अलावा कि क्या होता है क्या होता है देखो कुशन आ सकता है कि वाई respiration is an exothermic reaction respiration जो है वो exothermic reaction क्यों होती है तो जो carbohydrate होता है वो oxygen के साथ mitochondria में करता है रही है और पिर आपको देता है CO2 water vapor और large amount of heat energy क्या देता है एनर्जी देता है heat की form में तो इसी लिए क्योंकि heat energy रिलीड हो रही है एनर्जी दोड़ी एनर्जी इवाल्व हो रही है तो जो respiration वो कैसा reaction क्यालाता है अब जो exothermic reaction अब जब भी इसको answer करोगे question को तो भगया यह नीचे प्यारी सी equation चोटी सी दिखिया देता है भागवा रंग में हमारी है कि के सरिया रंग C6H12O6 जब यह oxygen के साथ react करता है तो आपको देखता है 6CO2 6H2O plus energy और यहां में energy मिलती है अगला सवाल आ सकता है why the decomposition of vegetative matter is an exothermic reaction अब यहां पी यह decomposition of vegetative matter जो है इस decomposition का मतलब यह वाला reaction नहीं है decomposition reaction नहीं इस decomposition का मतलब है सढ़ना कि जब सब्जियां बगारा पल बगारा सढ़ते हैं तो उसे exothermic reaction क्यों कहते हैं तो जब कभी भी vegetative matter decompose होता है तो जो microbes यह नि microorganism होते हैं उनके उपर feed करते हैं खाते पीते दावत करते हैं और इसके बाद chemical reactions होते हैं digestive juices छोड़ देते हैं और जब ही chemical reaction चालू हो जाता है तो अपर बहुत सारी heat energy देते हैं बहुत सारी heat energy release as a result of anaerobic respiration इसकी वज़े से anaerobic respiration की वज़े से इस वज़े से क्योंकि इसमें भी फिर अगेन heat निकल रही है अब इसका मैं तुम्हें सबसे बेस्ट एक्जामपल यह दे सकता हूं कि भया आप अपनी कॉलोंयों के के हैं तो आपने देखके होगे जहां इपकी कॉलारी बड़े हैं कीр बढ़ी-देर CON shade बड़े होगे का दिब में जलिंडे खाली कर रहे होते हैं चैके आस में चजी अर्मिकल के आभागी के Despite आझाउस होती में सबया होते तो वह एनरजी सी रिलेस करते हैं अजीब सी हीट महसूस होती है तो डिकंपोजीशन हो रहा है सड रही है वो चीजे तो इस टाइम पर बैक्टिरिया बगरा जर्म बगरा है वो खाते हैं गंदगी तो कहीं वह अपने डाजिस्टिब डिकंपोजीशन रियक्शन में क्या होता है कि सिंगल रियक्टेंट एक एकलाता रियक्टेंट तो या दो से जाधा प्रोड़क्स में और उसे हम क्या कहते हैं डिकंपोजीशन रियक्टेंट एक सिंगल रियक्टेंट एक स्टीट और इस टाइप के रियक्शन को अपन क्या बोलते हैं बबाता डिकंपोजीशन रियक्शन का मतलब यह कि इस तक ना तो देको इसके examples तो question पूचेगा आपसे कि what happens when iron sulfate is heated तो iron sulfate जो कि आपको पता होगा आपका green color का होगा उसको जैसे हम गरम करते हैं तो उसका water of crystallization जो है वो लूज करता है और वो दीरे-दीरे colorless होने की कोसिस करता है colorless होने लग जाता है और साथ में जब उपना water of crystallization lose कर देता है तो जो products बनते हैं वो होते है ferric oxide सबसे कहले का बनती है ferric oxide बनती है sulfur dioxide बनती है sulfur dioxide बनती है और जब यह sulfur dioxide और sulfur trioxide gas बनती है तो एक sulfur के जलने सी smell आती है sulfur के जलने सी smell आती है इसे कई लोग pungent smell का नाम नहीं देते है कैसी pungent smell पंजन स्मेल सी produce होती है ठीक है तो आपके लिए यह reaction आपका बहुत important है ठीक है यार रखना आप फिर ऐसे ही अगला आ सकता है कि भाया क्या होता है जब calcium carbonate को आप heat करते हैं क्या मिलता है calcium oxide क्या मिलता है बच्चो calcium oxide और carbon dioxide तो देखो मैंने calcium carbonate को heat किया मुझे CAO calcium oxide यानि quick lime या lime भी कहते हैं और मुझे का मिला साथ में CO2S मिली ठीक है एक चीज को चलाया दो मिल गई decomposition reaction अभी तक हम देख रहे हैं क्या कर रहे हैं चाहें यह reaction हो iron sulcate वाला और चाहें तो बटा calcium oxide वाला reaction हो इसमें हम क्या कर रहे हैं हम heat दे रहे हैं और heat दे रहे हैं energy दे रहे है किस फॉर्म में heat की Felm ठीक है तो वो reaction जिसमें आप क्या बोलते हैं वो decomposition reaction जिसमें आप heat देते हो तो इसको अपन बोलते हैं थर्मल डिकम्पोडिशन का फिर ऐसे यह यह जो है आपके लिए बहुत इंपोर्टन रेक्शन है तो इसमें क्या करते हैं कि अपन जो लेड नाइड्रेट है लेड नाइड्रेट एक सॉल्ट होता है इसे जब भी हम हीट करेंगे एक साथ में देगा नाइड्रोजन गैस नाइड्रोजन डैयॉक्साइड देगा और देगा ऑप्र उख्यर यस रियक्शन में जब बहुरे रंग का दुओ निकलने लग जागा ब्राउन फूश्छं लग जागा जैसे आपने मिभी तो ऐसे इस रियक्शन में भी क्या होता है ब्राउन कलर का दुवा निकलने नग जाए ठीक है तो यह बोड के लिए बहुत इंपोर्टेंट है भाई यह रियक्शन चीक है अभी आपके आपके अल्डी वगारा में जितने भी एक्जाम्स होगे उनमें कई आपको देखने को म यह बोड के पेपर में दूसरा है तीसरा ही सवाल था चीक है तो वो डिकंपोजीशन रियक्शन जिसमें हीट का यूज किया जाता है ब्रेक्डाउट करने के लिए रियक्टेंट को उसे हम थर्मल डिकंपोजीशन रियक्शन कहते हैं उपर तीर एक्जम्पल पढ़ाई थ तो सब्सक्राइब है तो सबसे पहले हैं कि कुछ कि यहां टम्स करूंगा मैं इलेक्टरज क्या होती है जिसमें करेंट जो है लिक्वड के अंदर आता यह पर जाता है जैसी दो रोड बनागी नहीं आपर यहां आपर ये दो रोड या हमारी दो रोड अब इनमें दोनों रोड में भी एक स्पेशन चीज होती है एक को बोलते है एनौड और एक को बोलते है कैथोड तो कैसे पैचानों कि कौन सा एनौड है कौन सा कैथोड है तो बिटा देखो जिस भी रोड को आपने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया वह नहीं के पैचानों और पे एनौड पे आएगा पिटा अनाइन पे कौन आएगा एनाइन तो यहां समझे चरह एनाइन क्या चीज होती है आपकर समझा रहा हूं देखो प्रीट्रिक्स समझा रहा हूं तो यह मैंने भी कौन सा साइन बनाया है नेगेटिव ए पर अब यह द एनोड पे कौन चीपकता है जाके कौन एक्ट्रेक्ट होता नौऔ एनौड की तरफ अनाइन John ओर अब मैं बनाऊगा चाहर् चिक है क्या बनाऊगा क्या है तो प्रीट्र क्यासा मटकेटिव आर इस पर देखऊ एक्ट्रेक्ट्र कौन होगा इसकी तरफ आप अने क्या बना तो देखो अब इल्यक्ट्रोलाइट क्या होता मैं अभी ऍषग हुए आम यह लिक्ट्रोलाइट वो होता है जो अपने अंदर से करण पास करदा आप यह प्रettsुन आप गी कुरत आप ऑट्र में प्यारियों नोहीं होती है लेकिन आपका टैप वाटर उसमें कुप सारे डिसॉल्ट को अब जैसे ही तुम पानी के अंदर मतलब रिये सैटक बना लोगा आपको इस तरीके का सेट अप बना ना सेट अप करना क्या है कि आपको एक मग लेना अपना बात्रूम वाला इससे नाहाद होते हैं आप तो उस मग को क्या करना उसमें नीचे दो छेड कर देना घरल मशीन से आप ऐसे घरम घरम पेच कर गुषा देना उसके अपके आप इंडरिकल की दो रॉड निकलती है वह आपकी कार्बन रॉड हो जाती है मुख उसा देना इन छेदों में उसके बाद एक एक को बैटरी के पॉजिटिव से करेंक कर देना तार की मदब से दूश्रे को नेगटिव नेगटिव निचे लगा देना फिर क्या करना इस मग में पानी बढ़ देना और नीचे ना कहीं अगर मान लो कहीं पे भी अगर लीक ही हो रहा तो आयम सील वगारा या आप ले वे ले से चिपा रहा ठी उसके बाद में क्या करना इस मंग में पानी बढ़ना पानी के बाद दो टेस्ट्यूप दोनों इलेक्रोडिक पर डाल देना तो जैसे ही तुम स्विच आउन करोगे तो तुम देखोगे न कि हमारे क्या होगा अब मेरे यह ओरिजनल डाइगना तो अब गौर से देखोगे तो एक जो टेस्ट्यूप है उसमें जो बबल सिखटी हो रही है वो कब और दूसरे वाले में जो बबल सिखटी हो रही है ब वो दो gases की है तो कौन से में कौन सी गैस आएगी तो वैटा जो तुमारा अनौर्ड है कौन है एनौर्ड इसमें oxygen gas आईएगा oxygen gas और जो cathode है कौन? इस पे आएगी hydrogen gas तो हमने क्या देखा कि cathode में जो gas collect हो रही है उसका volume उसका amount double है किससे ऐनोड वाले से है ना आप देख रहे हो ना cathode में देखो कितने सारी bubbles ज़रा रहे हैं जब कि oxygen में कम bubbles है तो ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों हुआ ठीक है तो अब सम्झो जरा तो अब ना पहले लेकिन एक चीज़ याद रखना कि अगर तुमारा मान लो कि तुमारा gas collect नहीं हो टेस्टिम में तो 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 पोड़ी बहुत sulfuric acid की बून डाल देना sulfuric acid की dilute sulfuric acid की बहुत बून डाल देना जिससे क्या होगा बून लग जाने लग जाएंगे जल्दी जल्दी बून साइगे इसलिए डाला जाता है ताक्कि sulfuric acid impurity ज़ड़ कर देता है पानी को इंप्यूर कर देता है ठीक है मिलावट होगी न पानी में तो आप देखो के अनौड़ साइड में आपको हम आक्सीजन की बबल नगा इसकी बबल साइगी है कि इसकी बबल नज़र आएंगी और आप कैसे करोगी जो टो तो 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 तुम देखोगे की जो बर्णिग चैंड़ल जलती मूमर ती और बर्निंग और सपोर्ट कौन करता औक सीजन यह जो है को और ते जागूं गई है फिर क्या थोड़ साइड पर तो क्या थोड़ साइड पर आपको हाइड्रोजन गैस के वबस दिखेंगे ठीक है और इसकी प्रेजन्स डिटेक्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा जलती भी मुंबती ले जाना हो पॉप की साउंड के साथ बुझ जाएगी ऐसे कर रवा जाएगी और वो बुझ जाएगी समझ लेना भाई पॉप साउंड समझते ना पिट पिट आने वाल तो उस हवाज के साथ आपकी मुंबती बुझ जाएगी समझ लेना आइडरोजन गैसे लाना है तो अब सवाल ही आता है तुम्हारे दिमाग में चल रहा हूँगा सर आप कह रहे हो कि एक कैस्ट्यूम में जो गैस कलक्ट हो रही है उसका वॉल्यूम अनॉड से डबल है क्य हडिर थर लाने की कोशिश्ट करते हैं तो मुझे किया करना पड़ता है कि 号 इतो एक मौलिकुल भेने के लिए सिंगल अनृफ इसका इडरोजन डबल चाहिए जो आपके रियक्शन दपके है। फिर आपके रियक्शन लिखते हैं तोड़ा सा है तूटा तूटा यह देखू साफ शुतना प्यारा सा रियक्शन लिखा है। कि जब मैं 2H2O में electricity दूँगा तो मुझे 2H2 gas लिख दे ना और O2 gas मिलेगी तो जो मुझे H2 मिलेगा वो लिख दे ना cathode का और O2 मिलेगा देखो H2 का मिल रहा है cathode का और O2 का मिल रहा है और O2 के नीचे gas और लिक्विड लिक्विड लगाते हैं तो यह रहेगा लिक्विड और यह रहेगा आपका gas और यह रहेगा आपका gas समझा आगी बद तो एलेक्ट्रोलेसिश हमने जो किया थर अस प्रॉसरŞ को क्या होता है यह होता है यह था है अगया Circum कि मैं चबtest में चों करते चैन इसμέPN आ एक रिएकन इस फॉरीक्टेंट मतलब आ इस पोड़ते हैं दो यहां से ज्यादा अब दुड़क्ट मैं ऐसलाइट की मदल से ऐसलाइट कीम इसलाइट की अधी कि मुझना कि फोटो मतलब लाइट कि जब कम उढम लाइट की मदद से किसी चीज को ब्रेक करते हैं कि अब क्या होता है नौरे ना कि थे एक्जाम्पल समझदो जब सिल्वर क्लोराइड को सलाइट में एक तरीके का सॉल्ट है तो जाव उसको कहारते हैं सब्लाइट मे तो थोड़ी दिर के बाद देखते हैं जो silver chloride पहले white color की थी वो दिले दिले क्या हो जाएगी grey color की हो जाएगी grey या purple color की हो जाएगी क्यों क्यों क्योंकि जो तूट गई इसके से में silver और chlorine उसका decomposition हो जाती है silver chloride को sunlight में रखते हैं silver और chlorine gas दूट गई इसे तुम्हारा जो सिल्वर ब्रोमाइड है 2-AG-B-R उसको जब सनलाइट में तखो गे तो आपको सिल्वर और ब्रोमीन मिलेगा समझवारी बात तो दा अवब टू रियक्शन्स यह जो ऊपर के दू रियक्शन्स आपको मैंने दिखाई यह दोनों रियक्शन्स का पुराने जमाने में ब्लैक और वाइट फोटोग्राफी में यूज़ किया जाता है तो हमें यहां इक चीज़ पता चलती है कि जो डिकंपोजीशन्स रियक्शन्स होते हैं उन्हें के लिए क्या करना पड़ता है हीत देनी पड़ी आपकर्ण अब्ड़ी नौर्मल सिवार आता है कि इस चीज़ को ब्रेख करना तो अरट कोई भी में इस तो अ इसा जिसमें आप अब जिसमें आप अग्ले टाइप का रियक्शन है अब जो हमारा अगले टाइप का रियक्शन है बढ़ जो है क्या होता है जिसमें मोर रियक्टिव मैटल होता है वो लीस्ट रियक्टिव मैटल को उसके ही सॉल्ट सॉल्इशन से से इसके पूली गाव देता है के अंदर कॉपर सलफेट जिसका कलर आपको देख रहा है किस तरीके का बच्चो ब्लीव तो क्या करना है आपको कि इस कॉपर सलफेट के सॉलीशन में जो चार आयरन नेल्स डाल देनी जनली आयरन नेल्स जन्रोली जो है ना एक्च्वल में हमारी देखें तो तुम्हें चीज को फिर में दो तीन गंटे बिना चेड़े आसी लग दिया आपके तो तीन चार पानचे गंटे के बाद मैं बापस आया तो मैंने देखा कि जो मेरा सॉलीशन था पहले था नील अब वो चुका है आरा और जो आइरन की नेल्स पहले किसी और कलर की थी अब हो चुक है रड़ेश ब्राउन इस तरीके के हो चुक है रड़ेश ब्राउन तो दिमाग में सवाल आए लिए जा दू हुआ कैसी है तो ही हमारे एक displacement reaction होता है मैं पहले आपको बताता चलू कि जो copper sulphate उसकी कई नाम है ठीक है तुम्हारे टाइम पे ब्लू बिट्रल देखे तुम्हारे टाइम पे नीला थोटा बोल देते इसको ठीक है तो कुछ नहीं है copper sulphate ही है ठीक है क्या है copper sulphate तो सवाल कुछ ऐसे पूछता है what happens when iron nail is dipped in copper sulphate solution या फिर वाइदर कलर और या ऐसे पूल सकते हैं वाइदर कलर ऑफ कॉपर sulphate फेट सभे में iron nail is dipped into it जब उसमें iron की nails लाली जाती है तो फेड़ फेड़ हो जाता है क्यों अपना फेड़ हो जाता हो ठीक है तो reason क्या है रीजन है कि जो copper sulphate का blue color होता है वो धीरे-धीरे कैसा हो जाता है हारा कब जब आप उसमें iron की nails लाते हो ऐसा क्यों होता है because iron being more reactive iron जो भूण जादा रियक्ट रियक्टिव होता है क्या करता है copper को copper को displaced कर देता है copper sulphate से और बचलता यह विजदा अफ्मारा copper होगता है और या एरन sulphate और कि आयरन डेल कैसे हो जाती है रैडिश ब्राउण कलर के ठीक है बहुत इंपोर्टेंट रियक्शन है अब के साफ से नहीं दीजिएगा ठीक है यह हमारे सी यू ऐसो फॉर ब्लू कलर का इसमें फी डाल दिया तो फी ऐसो फॉर ग्रीव कलर का बन गया प्लस यू रैडिश ब् इसलिए नहीं हो सकता कि जो तुम्हारा कॉपर डिस्पलेस नहीं कला गःता तुम किसी के से सर प्लाइड तो चाहिं किस हिस किसी चीज पर आयरन की रोड मारें और किसी चीज पर कॉपर की रोड मारें तो ज्यादा डाइमेज कहां होगा आयरन की रोड पर होगा ठीक है तो सिर्फ याद करने के लिए ही है अब तुम फिजीकल स्ट्रेंथ की बेसिस पर फिजीकल स्ट्रेंथ की बेसिस पर जो है उनकी की रेक्टिविटी को जज्जमंत करने लग जाना ठीक है चलो हम बढ़ते हैं सोडा सा आधी की पता से तो अगर तुम ऐसे फिजिकल स्टेंद की पे सिस्टेंज करोगे तो भया पर तो सोडियम तो पनीर जैसा सौट होता है चाकू से काट लोगे पनीर जैसे चाकू से काट पर तो गलत हो जाएगा ना और आइरन चाकू से नहीं कटता तो तो यह कहोगे सर अइरन जादर यह था कि मैं उससे तुम्हें आद कनने लिए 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 तो फिर क्या होगा कि अगर जिंक ग्रेनुल को कॉपर सलपेट में डान दें तो चीक है जिक जिंक ग्रेनुल्स को तो जब मैं जिंक को पर सलपेट सॉलेशन में डालूंगा तो बन जाएगा जिंक इससे क्या पता चल रहा है कि जिंक पाइरन लेड कॉपर से जादा रियक्टिव है और को उत्यूशन से इस्प्लेस कर रहे है तो यह हमारी रेक्टिविटी सीरीज कुंदर सिया आपकिसी ओर्डर में प्याद कर लें रूपी कि देख लो अच्छे सह दिमाग में भी कुल छाप लो है अगला क्या है हमारा अगले टाइप का जो लास लास को नहीं का सपर है वह डबल डिस्प्लेस्मेंट तो डबल डिस्प्लेस्मेंट रिएक्शन में के ढीक्षेंट के बीच लिए ऑसे रियक्शन को जिसमें आइन एक्सचेंज होते हूं से डबल डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन हमेसा followed होता है तो इसे precipitation से double displacement reaction में हमेसा precipitate और जो भी double displacement reaction में product solid state में रहेगा तो समझोजे सक気Joe अब तुम पैचानोगे कैसे की double displacement reaction है कि जनरली क्या तरीका है पैचानने का का left side के 2 solution जो है ना मलब दोनों reactant equus state में होनी जी इस state मनना जी एक्वा स्टेट में यहाँ पर जो मेरा sodium sulfate ना Na2SO4 एक्वास होनी और अगला है barium chloride गो भी कहा है दोनों को mix कर दिया एक test tube में डाल दिया तो थोड़ी दिर के बाद मैं देखूंगा कि sodium chloride तो equus state में है देखें जो तुम्हें barium sulfate मिलेगा वो solid state में नीचे ठहरा हुआ होगा आपके test tube में नीचे एकदम जमीन पे बाटाम उसमें ठहरा हुआ होगा और यह white color का precipitate देगा white color का precipitate देख रहे हैं आपको solid चीज़ है वो क्या देती है white ppt जो भी solid चीज़ रहेगी वो आपको क्या देगी ppt और इस reaction में किस color का ppt है white ppt white precipitate तो याद रखना precipitate क्या होता है precipitate एक insoluble चीज़ होती है कैसी चीज़ गुलती नहीं solution में नहीं गुलती है ठीक है और यह हमेशा double displacement के time के ही बनाए एक precipitation reaction का example पली है तो आपका अभी में आपको रूपल स्टार्टिक में ही याद होगा ऐसे पांस स्टार बनाए थे चीज़ है यह यह reaction by lead nitrate वाला जब उसको potassium audit pride के साथ रियक्ट करोगे तो yellow precipitate और क्या देगा क्या देगा क्या देगा मैंने का कि ions का exchange होगा तो आपको क्या है यह यह देखो sodium के साथ यह sulfate नहीं है क्या है sulfate नहीं है और barium के साथ क्या है chloride अब तुम जब उधर जाओगे तो तुम देखोगे जो sodium के साथ पहले sulfate था अब भी sodium के साथ sulfate नहीं हो कि क्या है chloride और barium के साथ जो left side में chloride था अब barium के साथ क्यों साइन हो गया है जो sodium के साथ था तो देख रहे हैं आप ions बंदल गए ना इदर भी सर्ने में एक्षेंज हो गई उड़े तो sodium का fluoride हो गया barium का sulfate हो गया तो अब आगे समझते हैं तो यह है double displacement इसका एक्सेंज होता है यह गोता क्यों है उसकी पीछे जन्रल साना एक सिंफल सा explanation तो यह है कि मैं तो मैं यह समझाते हूं ऐसे समझे मैं अगर आपसे पूछू बेटा सोडियम की वैलेंसी कितनी है तो आप कहूगे माइनस 2 कही है फिर मैं कहूँ आपसे बिटा क्लोरीन की वैलेंसी कितनी है तो आप कहूगे सर माइनस 1 और मैं आपसे पूछू बेरियम की कितनी है तो आप कहूगे सर प्लस 2 यहां पर जो सोडियम सलफेड था ना सोडियम सलफेड देखो वो कुछ इसकी प्लस बन वैलेंसी थी और इसकी माइनस थी और यहां पर क्या था इसकी माइनस थी इनके बीच का bond उतना strong महीं हों है ठीक है लेकिन क्यों कि आइंस का जो कि जो विद इनके जो आइंस की वैलनिसी है चार्ज इनके उखर वो same नहीं है लेकिन अकर देखो सेम इसके सेम चार्ज के प bod Relays सिरे क्या किया इसCोंड लोम को यहिसे लिए का किया सोडियम ने इसको वेरियम को बोला भाइल bringen को राट स्कुनотр сб वारी का वारी बन्झ सिरे अच्छ ड्यागी जस्क्या रेट किया कई पिर बैव्या वाइल ने भी देखा वाइल मेरे तो 9 मुझे तो माइनस तूक को अपना होते दे ना चाहिए फालती नुमेर फालता हो रहा है तो आपके पेपर में ऐसे करके कोशन आजाता है आया भी होगा एक जो है एक उसकी वैलनसी है तो एक उसका इलेक्ट्रोनिक वाइशन वाई जो है उसका है तो इन में से किन के बीच इन सम्मे से इन तीनों में से किन दो के बीच बांड बनेगा ठीक है तो भाई यहां देखो यहां पर यह चाहरा है मेरे पास 7 2 1 एक फालटों में बन जाएगा यह और और Y का आउट मोस विन से फिल हो जाएगा और इनका जो बनेगा ना इन में से मैं गोई हूं वाई मेटल है की Z , तो मेटल Z है जो इनक्त्रोन देता है वो मेटल हो उसका नाम लिशा पहले आता है तो Y पहले आ जाएगा और Z बाद में तो यह जो इनका bond बनेगा है जो भी element है यह Y और Z उनका नाम कैसे लिखा जाएगा Sorry Z Y पहले metal लिखेंगे Z Y यह इनका compound बन जाएगा ठीक है Z Y और यह कई स्कूल के मैंने half candy के बेटर नहीं देखा है तो देखो oxidation reaction तो oxidation reaction में क्या होता है oxygen एड होता है या फिर hydrogen या फिर electrons इस एक शारी एक्षण जिसमें या तो oxygen एड हो जाए किसी चीज़न या फिर उसमें से hydrogen हो जाए या फिर उसमें electrons हो जाए तो इस reaction को क्या कहते है oxidation reaction जैसे देखो यहां पर क्या हुआ यह भी बड़ा फेमस reaction है बड़ा फेमस चीक है यह जो copper metal है आपका इसे बोलता है कि न रेडिश ब्राउन मेंटरी कैसा होता है यह रेडिश ब्राउन मेंटरी होता है इसको जब oxygen के साथ इस copper को जब oxygen के साथ हम heat करते है न तो हमें मिलता है बड़ा copper oxide और यह जो copper oxide मिलती है वो black color की हो जाती है तो इसका पता है question कैसे आता है कैता की अर रेडिश ब्राउन metal X when heated with a gas Y gives a black colored substance Z ठीक है Z प्राउन तो कहता आप पहले identify करो की X कौन है Y कौन है तो X reddish brown है और reddish brown में कौन होता है हमारा copper एक हमारा क्या है copper एक gas gas कौन सी है यह कौन सी gas हो सकती oxygen क्योंकि copper को जब हम oxygen के साथ ठीट करते है तब ली तो copper oxide बनके black होता है वो ठीक है तो Y क्या हो जाएगी हमारी oxygen और Z जो की black color का substance है तो कौन बस्ता है copper oxide चीक है आगे संब्यों प्रीचीज आप याद रखना ठीक है आप बात में नोट करते जाने पॉस कर करके वीडियो को ठीक है चलो अब क्या हो किया जब आपने बरतन copper का बरतन oxygen के साथ चलाया तो कैसा पढ़ गया काला मैगी पकाई हो कि तुम नफसके अंदर आप शाम को तुम्हारी मम्मी आने वाली है पढ़ेगी तो तुम्हें बरतन को जो तुमने काला किया उसे दुबारा से क्या करना है तो यहां क्या हो रहा है यहां देखो यहां पर यह copper जो है न copper oxide उसका oxygen चिन रहा है copper oxide का क्या हो रहा है oxygen चिन रहा है यहां पर left side में copper oxide का और right side में copper नहीं बचा यह oxygen क्या हो गया हो गया तो ऐसा reaction जिसमें oxygen रिमूव होता है एक ऐसा reaction जिसमें oxygen रिमूव होता है क्या फिर हाइड्रोजन एड होता है यह पर electrons गेन होते हैं क्या बोलते reduction reaction तो इसका example है बच्चो reduction reaction समयनारी बार किसका example है reduction reaction क्या हो गया ठीक है उसी question को वह आगे कैसे बढ़ा सकता था पीछे का आपको याद होगा कि ब्लैक कलर का substance Z मिला फिर कहेगा वैं दिस Z is heated with W इस Z com W के साथ heated with a when this Z is heated with a gas with a gas W gas W के साथ heat करोगा we get back we get back reddish brown metal सब कहेगा भाया उस W को भी पहचाल दो XYZ और पीछे पहचानी कहते है W क्या बचता कौन सी gas है hydrogen gas तो जो तुम्हारा काला वरतन है इसको Z नाम दियाता न उसको तुम W gas यानि hydrogen gas के साथ heat करोगे तो तुम्हें copper अलग, reddish brown metal और H2O अलग मिल जाए ठीक है फिर कहेगा अब इनका reaction लेक्शन लेको तो reaction तो पुम्हें दोनों reaction लेक्शन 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 करके Z बनाओ फिर Z का reaction W के साथ लेक्शन लेक्शन कर लेक्शन अब बात आती है हमारे redox reaction तो redox reaction में oxidation और reduction साथ साथ होता है ठीक है तो एक ऐसा reaction जिसमें एक substance तो oxidized होता है और जो अधर है दूसरा substance उसी टाइम पर reduce होता है उसको क्या कहते है redox reaction तो ऊपर वाले एक्शन में दोनों चीज़ें होई ठीक है मैं एक साथ में सम्झाना नहीं चाहता था तो यहां क्या हो रहा है यहां पर जो copper oxide है ना उससे oxygen चिन गया यानि copper oxide का तो क्या हो गया reduction और जो hydrogen था भी इसके पास देखो reactant side में oxygen नहीं था और product side में उसको क्या मिल गया oxygen तो इसका क्या हो गया oxidation जिसमें oxygen मिल जाए oxidation और जिससे oxygen चिल जाए reduction तो अब याद रखना reactant side पे मेरी बात बहुत बहुत से शुनना reactant side पे वो compound reactant side पे वो reactant जिसके पास oxygen है उसे बोलते हैं oxidizing agent तो यह रही मेरी reactant side में आप देख के बताओ कौन से कौन से reactant के पास oxygen है तो आप कहोगे सब copper oxide तो copper oxide मेरा oxidizing agent क्या कहलाएगा oxidizing agent चीक है और फिर थोड़ी दिर के बाद इस copper oxide से oxygen चीन गया चीन गया तो यही oxidizing agent आगे चलके हमारा reduced substance की खलागा तो इसका reduction हो गया तो इसका क्या होगे है reduction तो reduced substance यह दोनों भाई एक ही जो oxidizing agent होता है भाई हमारा reduced substance होता है कैसे पहचान होगे oxidizing agent आख बंद करना left side देखना और देखना left side में oxygen किसके पास है तो reducing agent हो है जिसको ना left side में देखो जिसके पास oxygen नहीं है अब oxygen किसके पास नहीं था hydrogen आगे देखो ना इस hydrogen को क्रिया क्या मिल गया oxygen तो किसने oxygen को reduce कि है hydrogen तो जो oxygen को reduce करता उस reducing agent मोलते है है और देख रहे हैं तुमने इसने जैसे reduce किया यानी चीना इसका oxidation भी तो हुआ यानी oxidized substance होता है तो कुल मिलाकर जो oxidizing agent है वही reduce substance होता है और जो reducing agent है वही oxidized substance होता है और यह तोनों चीज़ें आपको का मिलेगी left side हो ठीक है पैचानने के लिए सिर्प oxidizing agent पकड़ना जिसके पास left side में oxygen होता है इसमें देखो अब देखो zinc oxide left side में हमारा क्या है बच्छो zinc oxide इसके पास oxygen है और और carbon इसके पास oxygen नहीं है reducing agent क्या है reducing agent चीक है समझवाली बार देखो यहां देखो ना zinc oxide इधर जाके खाली zinc हो गया तो reduction हो ठीक है carbon इधर जाके oxygen मिल गया इसका oxygen हो गया तो oxidizing agent जिसके पास oxygen है zinc oxide ठीक है reducing agent इसके पास जिसने oxygen चीना कारबन ने चीना तो reducing agent जिससे oxygen चीन गया zinc oxide reduce substance जिसको oxygen मिल गया carbon oxidized substance ठीक है चलो अबला समस्क्राइब है पर एक यह reaction है देख लो आप लो एधर magnesium manganese oxide के पास oxygen है oxidizing agent उदर जाके नहीं रहा ठीक है to reduce substance ठीक है reduce substance मिल गया तो इसके पास SCL के पास oxygen नहीं है और इदर मिल गया तो क्या हो गया reducing agent इसने चीना ना चीना reducing agent और क्योंकि अब SCL को क्या मिल गया है oxygen oxidized substance ठीक है बहुत easy है एक बार वीडियो को आप पीछे करके देख लेंगे तो आपको पता चाहिए रहेगा चीक है MnO2 का मतलब होता है manganese oxide और यह red is brown substance x heat करने पे black बन जाता है एक्स पहचानो reaction बताओ एक्स copper है और reaction यह आपको बढ़ाया है तो मैंने इक हमारा corrosion corrosion का एक वो process है जिसमें metals धीरे धीरे जो है अंडिजायरे पर compounded convert होना शुरू हो जाता है क्योंकि उनका reaction होने लगता है oxygen water acid gases वगरा के साथ है जब metal की surface oxygen water acid gases वगरा के contact में आती है तो उनकी surface इताब होने लगती है और इस reaction को अपन का कहते है corrosion तो iron की corrosion को बोलते है rusting of iron iron जब भी oxygen और moisture के contact में आता है तो उसके उपर एक reddish brown flaky substance रड़िश ब्राउन फ्लेकी substance deposit हो जाता है जिसे हम क्या कहते है rust ठीक है क्या बोलते है मुझे रस्ट तो reaction याद रखना हाँ भाई तो यह रियक्शन रटा मार के जाना or efi co2 plus ns2 क्या देगा efi2o3 dot ns2o क्या देगा corrosion of copper तुछ तुमारा copper है पानी के साथ co2 के साथ सबके साथ एक साथ contact में आजाता है तो तुम्हें यह बना के देता है copper carbonate copper hydroxide ठीक है complex salt होता है एक green color की coating के form में आपको copper के देखने के बलते है नया नया copper का बरतल आपको कोडिजनों के बाद वारा पाड़ नहीं नग जाता है ठीक है इस बज़े से इस reaction की यह ऐसा है तो copper के ऊपर रस्टिंग की बज़े से green color की लेयर चलती है फिर tarnishing of silver इसे क्या करते है तो silver के ऊपर black color की coating जाने की है तो इसको बोलते है tarnishing of silver तो silver जो तकी तुमारा 2AG है वो जब hydrogen sulfide gas के साथ यह करता है किसके साथ hydrogen sulfide के साथ तो वा आपको देता AG2S silver sulfide और H2 तो यह जो silver sulfide को क्या करती है आपकी silver को black पर देता है silver के ऊपर जब sulfide की लेयर जम जाती है तो silver कैसी पढ़ जाती है फाली है चीक है silver metal becomes dull on exposure to air due to the formation of coating of a black silver sulfide चीक है on it तो corrosion बहिया एक बहुत कंभीर समस्या है क्योंकि corrosion की वज़े से car की bodies bridges iron railings और है ना shapes और होगा सारी चीज़ें जो metals की बनी वो damage होने लगते हैं specially iron की चीज़ें बहुत दर्दी damage होने लगते हैं और हर सार लाखों करोडों पैसा जो है खर्च होता है damage iron को replace करने के लिए तो rusting of iron से बचने के लिए क्या करना चाहिए painting the metal surface boiling greasing galvanization galvanization में क्या करते हैं iron के उपर zinc की layer चड़ा देते हैं alloying जिसमें हम दो-4 metals को आपस में mix कर देते हैं stainless, steel gas, electroplating भी कर सकते हैं ठीक है इसे बारे में detail में हम लोग metal non-metal में करेंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं rancidity तो rancidity क्या है तो rancidity जब वो खाने की चीज़े जिसमें fat हो या फिर oil जब वो oxidized हो जाते है मतलब oxygen के साथ react कर जाते हैं तो उनका टेस्ट उनकी smell यानि खुश्पू बदल जाते हैं और इस process को अपन rancidity कहते हैं तो rancidity से बच कैसे सकते हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि अपनी खाने वाली चीजों में antioxidants एड़ कर दो जैसे कि nitrogen gas एड़ कर दो क्या फिर उन खाने वाली चीजों को air tight containers में pack कर दो तकी oxidation की process विल्कुल slow कर दो कॉपी का ही डबबा देखो शीशी अगर तोड़ी सी भी तुली तूड़ जाए तो अगरे कोफी का पत्रशा मिलता है इतना tight सा हो जाता है ठीक है फिल सबसे बचने का तरीका क्या बहिया डखकान अच्छे से बहं क्या करो क्यों 200-300 रुपे की काफी की डबबा कराब कर देते हैं और नहीं देखवाल की जाती है तो दो-दो रुपे की पाउच आते हैं पुरा पैकी खरी दिलाओ दुकान विवे जमे जी होगả है एक फिरुपे की का चलो बार टक डू चिया रहा है कि जो चिप्स में पैक्चर है जनली क्या करते हैं फिरुप पैकेट में लगे बढ़ देती हां ऑग्ते हैं कॉन सी आप्सों बढ़ते ना एक कंपती है उसके उपर शे कूप सारा मीम पढ़े होंगे, जोक्स पढ़े होंगे, कि वो फलानी कमपनी जो अपने चिप्स के पैकेट में चिप्स से जादा गैस बढ़ते देती है, कमपनी का नाम नहीं दूँगा नहीं तो चैनल डाउन वर बात होगा, तो नाइट्रोजन गैस, जो की इनर्ट होती है नेचर में मतलब लेस रियक्टिव, वेरी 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 लेस नहीं होती है, ठीक है, रियक्टिव नहीं होती है, कौन नाइट्रोजन गैस, तो नाइट्रोजन गैस क्या करती है, क्योंकि खुद रियक्टिव नहीं होती है, तो जो फूड आइटम उसके अंदर रखा हुआ आपने है, चिप्स के पैकेट के अंदर फुलकुरे के अंदर के पैकेट के अंदर फुलकुरे एक तो उन में oxygen को गुसने नहीं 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 होने देटी और वो rancidity से बचा लेती है ठीक है वो आपके पूर आइटम्स पुटा करती है फ्रैंसीडिटी से बचा लेती है ठीक है फिर हमारा एक टॉपिक बच रहा है बैलेंसिंग टैमिकल इक्वेशन इसको जो है बता हम नेक्स्ट ट्लास में कंसीडर करेंगे तिल देन आए बाट टेक केर गूड़ नाइट च कर दो है प्रैंड़ आएटार करेक दो गुब तो आएटमार कर दोर रहा है बालेंसिंग जोर खाता है एक विर उतना है अपर बगके